Namskar dosto, इस वीडियो में हम जानेंगे कि इंडियन आर्मी के लिए ऑनलाइन अप्लाई अपने मोबाइल फ़ोन से कैसे कर सकते हैं। जो अभी ऑनलाइन अप्लाई की प्रक्रिया स्टार्ट हुआ है, यानी 4 अगस्त 2022 से अप्लाई जो हुआ है उसमें आप अप्लाई कैसे कर पाएंगे। हालांकि इसमें जो अप्लाई का डेट है वो 5 अगस्त से दिया है और 5 अगस्त से आप 3 सितंबर तक इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आप अपने मोबाइल फ़ोन से कैसे अप्लाई करेंगे, ये प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। अप्लाई करने के लिए आपको सबसे पहले इस वेबसाइट पे आ जाना होगा, आर्मी के ऑफिशियल वेबसाइट पे। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वेबसाइट पे आने के बाद यहाँ पे आपको मिलेगा अग्निपथ का ऑप्शन। अग्निपथ पे क्लिक करके प्रेस करके रखिएगा। उसके बाद इस तरह से डैशबोर्ड ओपन होगा। सबसे पहले अप्लाई अगर फर्स्ट टाइम आप कर रहे हैं तो आपको यूजर रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। आपके सामने इस तरह से डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। इसको आप डेस्कटॉप साइड कर लीजिएगा। नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, पूरा इंस्ट्रक्शन आपको पढ़ लीजिएगा। कंटिन्यू पे क्लिक कीजिएगा। आपके सामने रजिस्ट्रेशन वाला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप किस स्टेट के निवासी हैं, स्टेट अपना सेलेक्ट करेंगे। जो भी आपका स्टेट होगा वो स्टेट यहाँ से आपको सेलेक्ट कर देना होगा। उसके बाद नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर है तो आधार नंबर दीजिएगा, या इनरोलमेंट आईडी नंबर है तो इनरोलमेंट आईडी डाल दीजिएगा यहाँ पे। इसके बाद अभ्यर्थी का जो नाम होगा, कैंडिडेट का नाम जो होगा वो यहाँ पे आपको फिल करना है। कैंडिडेट फादर्स नेम यहाँ पे फिल करना है। ध्यान रहे जो भी डिटेल्स फिल करेंगे वो अपने सर्टिफिकेट, टेंथ सर्टिफिकेट से मैच होना चाहिए। नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, यहाँ पे आपको फादर्स नेम डाल देना है, मदर्स नेम डाल देना है, जन्म तिथि यहाँ से डालना है। यहाँ से सिलेक्ट कीजिएगा तो कैलेंडर ओपन हो जाएगा। कैलेंडर से आप अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कीजिएगा, जो भी आपको अपना डेट ऑफ बर्थ हो सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद अपना ईमेल आईडी यहाँ पे डाल देना है। वही ईमेल आईडी आप डालिएगा जो अभी यूज कर रहे हैं। यहाँ पे एक मोबाइल नंबर डाल देना है। ध्यान रहे दोनों आपको वैसा मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी का उपयोग करना है जो आप कहीं आर्मी का रजिस्ट्रेशन में नहीं दिए हैं। उसके बाद टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट कर देना है और जो कैप्चा दिया है कैप्चा फिल करके सबमिट पे क्लिक कीजिएगा। ओटीपी आपको ईमेल आईडी पे आएगा, ओटीपी सबमिट कीजिएगा, रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। अब आती है बात की अप्लाई करने का प्रोसेस का। तो अब आपको फिर से अग्निपथ पे क्लिक करना है और उसके बाद आपको लॉगिन इन या अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब आपके सामने आपका यूजर आईडी और पासवर्ड मांगा जाएगा जो आपको वहां से मिला है। आपका यूजर आईडी आपका मोबाइल नंबर ही रहेगा और पासवर्ड जो आप बनाए होंगे वो पासवर्ड आपको मिलेगा। यूजर आईडी पासवर्ड यहाँ फिल करना है, कैप्चा को यहाँ पे फिल करना है, लॉगिन पे क्लिक करना है।
लॉगिन करने के बाद इस तरह से डैशबोर्ड आपके सामने ओपन हो जाएगा। नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, यहाँ पे आपको मिल जाएगा अप्लाई करने का ऑप्शन कि किस किस के लिए आप एलिजिबल हैं, वो आपका पूरा यहाँ पे शो कर दिया जाएगा। सबसे पहले अप्लाई करते वक्त यहाँ पे आपको नीचे जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करेंगे उस पोस्ट को यहाँ पे सिलेक्ट करना है। अप्लाई पे क्लिक कीजिएगा। मैं आपको जैसा बता रहा हूँ वैसा आप कीजिएगा। यहाँ पे सबके लिए यहाँ पे टेंथ पास है तो आप अप्लाई कर पाएंगे। जो यहाँ पे क्लर्क हैं वो यहाँ पे ट्वेल्थ पास रखा गया है। अब यहाँ पे आपको एक इंस्ट्रक्शन मिलेगा, इंस्ट्रक्शन को आपको पूरा पढ़ना है। इसमें आपको फ़ोटो का साइज भी बताया गया है कि फ़ोटो का साइज कैसे अपलोड करना, बाकी सब डिटेल्स यहाँ पे मिल जाएगा। कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, आपके सामने आपका पूरा प्रीव्यू आ जाएगा जो रजिस्ट्रेशन करते वक्त आपने दिया था। यहाँ पे आपको अपना रिलीजन सेलेक्ट करना है कि आपका रिलीजन कौन सा है, हिंदू है, मुस्लिम है, सिख है, क्रिश्चियन है, जो हो आप सेलेक्ट करेंगे। श्रेणी यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे, आपका कौन सा जाति से है आप, वो यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना एक फ़ोटो अपलोड करना है जिसकी साइज़ जो हो पाँच से बीस के बी के अंतर्गत होना चाहिए और सिग्नेचर का साइज़ जो होगा वो पाँच से दस के बी के अंदर होना चाहिए। यहाँ से चूज फाइल करेंगे, जहाँ पे आप अपना फ़ोटो रखे हुए हैं जिस भी फोल्डर में, आपको अपना फोल्डर ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे मैं आपको लाइव करके दिखा रहा हूँ कि अपलोड करने में आपको कहीं दिक्कत नहीं हो, इसलिए मैं यहाँ पे अपलोड करके आपको दिखा रहा हूँ। फ़ोटो यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, फ़ोटो आपका अपलोड हो जाएगा। उसी तरह यहाँ से चूज फाइल करेंगे, फाइल में जाएंगे, जहाँ पे फ़ोटो रखें जिस भी फोल्डर में आप सेलेक्ट कीजिएगा। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको फ़ोटो सेलेक्ट हो जाएगा, अपलोड हो जाएगा। सेव एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। इसको ओके करना है। यहाँ पे आपको अपना परमानेंट एड्रेस डाल देना है जहाँ आप परमानेंटली रहते हैं, और यहाँ पे आपको पता डाल देना है, जैसे आपको गांव का नाम, बाकी सब डिटेल्स यहाँ पे किस पद पे रहते हैं वो आप डाल दीजिएगा। यहाँ पे अपना गांव का नाम डालिएगा, यहाँ पे शहर डालिएगा, यहाँ पे आपको अपना ब्लॉक डाल देना है, जो भी ब्लॉक हो, एरिया पिन कोड यहाँ फिल कर देना है, आपको पुलिस स्टेशन फिल कर दीजिएगा, पोस्ट ऑफिस, ये सब जितना भी डिटेल्स यहाँ पे स्टार जो लगा है उसको आपको भरना मैंडेटरी है, फिल कीजिएगा। फिल करने के बाद उसके बाद दोनों एड्रेस सेम है तो यहाँ पे चेक बॉक्स को फिल कीजिएगा, दोनों एड्रेस ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है, सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। अब आपके सामने डिटेल्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पे अगर आप खेल कूद से संबंधित हैं तो यहाँ पे यस करेंगे, तो यस करेंगे तो उससे संबंधित जो भी यहाँ पे स्पोर्ट्स में आप जानकारी है, जो भी आप स्पोर्ट्स खेले हुए हैं उससे संबंधित जानकारी आपको यहाँ पे आपको फिल करना होगा। जैसे यहाँ पे फर्स्ट या सेकेंड हो आप किए होंगे वो आपको फिल करना होगा। यहाँ पे अब आपको अगर आप खेल कूद नहीं है तो आप यहाँ पे नो करना है और नो करने के बाद नीचे स्क्रॉल कीजिएगा। कोई आपके पास ट्रेड है तो यहाँ से आप सिलेक्ट करेंगे कि आप किस ट्रेड के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, ड्रेसर या हाउस कीपर या मेस कीपर या स्टीवर्ड या सपोर्ट स्टाफ या टेलर या वाशरमैन, जो भी यहाँ से आपको अच्छा लगता है वो यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, जो भी यहाँ पे आपको अच्छा लगे वो ज़रूर फिल कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ से आपको टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट कीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको यह डिक्लेरेशन देना है कि मैं जो भी यहाँ पे ट्रेड है उस ट्रेड के अलावा अगर कोई वैकेंसी अवेलेबल होती है तो मैं उस ट्रेड में भी यहाँ पे जाने के लिए इच्छुक हूँ, ये आपको वहाँ पे देना है। उसके बाद यहाँ पे अब आपको हाईएस्ट क्वालिफिकेशन जो हो आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, आपका रिकॉर्ड सक्सेसफुल सेव हो जाएगा। ओके पे क्लिक करना है। अब यहाँ से आपको अपना क्वालिफिकेशन कोर्स डालना है, जो भी आप कोर्स किए हैं, टेंथ किए हैं टेंथ डालिएगा। यहाँ से आपको बोर्ड कौन से बोर्ड से किए हैं टेंथ, सेंट्रल यूनिवर्सिटी या स्टेट यूनिवर्सिटी या जो भी यहाँ पे सीबीएसई हो वो आप यहाँ से बोर्ड सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना पासिंग ईयर कब का है वो आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। आपका रोल नंबर क्या है वो यहाँ पे डालेंगे। सर्टिफिकेट नंबर जो क्या है वो यहाँ पे डालेंगे। सर्टिफिकेट नंबर फिल करने के बाद यहाँ पे आपको ऐड वाला ऑप्शन मिलेगा, ऐड पे आप क्लिक करेंगे। अब क्लिक करने के बाद आपका जो सर्टिफिकेट डिटेल्स है वो ऐड हो जाएगा कुछ इस तरह से। अब यहाँ पे आपको अपना सब्जेक्ट डालना है कि आपका कौन-कौन सा सब्जेक्ट था, तो जो भी यहाँ पे आपको सब्जेक्ट था सिलेक्ट कीजिएगा। आपको कितने मार्क्स जो भी आपका सब्जेक्ट है उसमें आपको आए हैं वो मार्क्स आपको डाल देना है। कम से कम तैंतीस परसेंट आपको हर एक विषय में लाना अनिवार्य है। कितना का एग्जाम हुआ, कितना मार्क्स का यहाँ से आप डालेंगे। और उसके बाद यहाँ पे परसेंटेज जो होगा वो आपको नहीं ऐड, ऐड करना होगा। ऐड न्यूरो का ऑप्शन आएगा, फिर से ऐड कीजिएगा। फिर से दूसरा ऑप्शन आएगा, दूसरा सब्जेक्ट ऐड कीजिएगा। जो भी यहाँ पे आप किए होंगे, चाहे साइंस होगा, मैथ होगा, हिंदी होगा या संस्कृत होगा या कोई भी हो, वो यहाँ से आप डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे कितना मार्क्स आया है सोशल साइंस में वो यहाँ पे वो भी आपको फिल करना होगा। कितना का एग्जाम हुआ था वो यहाँ पे डालना होगा। इसी तरह आपको जो भी सब्जेक्ट हो वो आपको ऐड कर लेना है। पूरा सब्जेक्ट ऐड करने के बाद अब आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट करने के बाद आपको पूरा प्रीव्यू यहाँ पे मिल जाएगा। प्रीव्यू आपको मिल जाएगा, नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो यहाँ पे आपको मिलेगा सबमिट का ऑप्शन। ध्यान रहे, सबमिट आप फॉर्म कर देंगे, उसके बाद आपको जो रोल नंबर होगा वो आपको जो फॉर्म का डेट है समाप्त होने के बाद यानी क्लोज होने के बाद आपको जनरेट किया जाएगा। उसके बाद ही आप अपना पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको अप्लाई के बाद आपको नहीं मिलेगा, आपको जब फॉर्म का लास्ट डेट बीत जाएगा उसके बाद आपको पीडीएफ जनरेट हो जाएगा। यहाँ पे एक पीडीएफ मिल जाएगा, उसको आप डाउनलोड कर पाएंगे। फिलहाल यहाँ पे आपको सबमिट पे क्लिक करना है, ओके पे क्लिक करना है। आपका फॉर्म जो है वो फाइनल सबमिट हो चुका है, ओके पे क्लिक कर देना है। अब आप चाहे तो यहाँ पे जो आपका एप्लीकेशन हिस्ट्री है इस पे क्लिक करके आपका फॉर्म यहाँ से आप देख सकते हैं कि आपका फॉर्म सबमिट हुआ है या नहीं हुआ है। उसके बाद साथ ही यहाँ पे आपको व्यू और कैंसिल का भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो अभी आप चाहे तो इसमें किसी प्रकार का चेंजेस कर सकते हैं। तो पूरा प्रोसेस मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है अप्लाई करने का। वीडियो अच्छे लगे तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।